Hello, good afternoon everybody, my name is Shubham Jagdish and welcome back to the channel. So हम होंगे कामयाब, इस मुहिम को लेकर हम लोग कुछ शुरू कर रहे हैं और आज से आपकी रिवीजन स्ट्रैटेजी मैं लेकर आ रहा हूं। पर डे मैं एक लेक्चर आपको लेकर आऊंगा जिसमें मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का रिवीजन कराने वाला हूं, ठीक है ना। जैसा मैंने बोला था ना, सबसे कंफ्यूजन वाली बात क्या होती है यार, इतने सारे इकोनॉमिस्ट हैं, किस इकोनॉमिस्ट ने क्या कहा हमको याद ही नहीं रहता है सर। तो इस वीडियो में पहले चैप्टर से लेकर फिफ्थ चैप्टर तक किस इकोनॉमिस्ट ने क्या कहा है हम लोग आज के वीडियो में जानेंगे। वीडियो थोड़ा शॉर्ट ड्यूरेशन का रहेगा, लेकिन whatever is written on the board you can easily get the access. करना क्या है, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। vishwas ca एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, या आप अगर आईओएस यूजर हैं तो माई इंस्टीट्यूट ऐप डाउनलोड करें। साथ में वहां पे आपसे ORG code पूछेगा तो आप डालेंगे वहां पर FGOJAS, and thereafter ये फ्री ऑफ कॉस्ट सबको अवेलेबल हो जाएगा हमारे फ्री स्टडी मटेरियल सेक्शन के अंदर। मैं ये पूरी पूरी पीपीटी वहां पर अपलोड कर दूंगा सो that सारे बच्चे डाउनलोड करके अगर प्रिंट करना चाहें तो प्रिंट कर लें, अपने पास रखना चाहें तो रख लें पीडीएफ के फॉर्म में, या उसको नोट डाउन करना चाहें तो नोट डाउन भी कर सकते हैं। ये आपके लिए नोट्स बहुत हेल्पफुल होंगे वन डे बिफोर रिवीजन के लिए, ठीक है ना। तो चलो भाई देखते हैं हु सेड what, किस इकोनॉमिस्ट ने क्या कहा है, आओ जरा देखा जाए। तो चलो भाई सबसे पहले देखते हैं कि हम यहां पर बहुत सारी चीजें आपके लिए लेकर आ रहे हैं, तो एक एक करके देखते हैं कि किस इकोनॉमिस्ट ने क्या कहा। Economics was regarded as political science. Political science मानते थे इकोनॉमिक्स को कब तक? ये मानते थे हम लोग नाइनटीन्थ सेंचुरी तक, 19वीं शताब्दी तक इकोनॉमिक्स को पॉलिटिकल साइंस माना जाता था। पहली बात तो ठीक हो गई, समझ में आ रही बात। अब अगली बात पढ़ते हैं, an inquiry into the nature about causes of wealth. जब वेल्थ की बात आएगी तो एडम स्मिथ भैया की बात आएगी, और इन्होंने ये बात बोली इन 1776। ये किसने बताया था? Inquiry into the nature about causes of wealth, ये बताया था एडम स्मिथ भैया ने, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, nature and significance of economics was written by, nature and significance, economics की जरूरत क्या है ये बताया था हमको लियोनल रॉबिन्सन ने। लियोनल मेस्सी नहीं है ये, लियोनल रॉबिन्सन है भैया, ठीक है ना, याद रखिएगा ये बात। आगे बढ़ते हैं, business economics uses economic analysis to formulate business policies, ये बोला था जोल डीन ने, ठीक है ना। ये बात याद नहीं रहती। अब सर सर क्या हमें एग्जाम से पहले ये सब चीजें याद करनी पड़ेंगी? मैं तुमको बार बार बोल रहा हूं, 3 से 4 क्वेश्चन आपको इस तरह के टॉपिक से मिलते हैं, लेकिन अगर आपने सरसरी निगाहों से 4-5 बार भी ये पीडीएफ रीड कर लिया या ये वीडियो देख डाला तो आपका रिवीजन हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा कनेक्ट करते चलते हैं। वेल्थ की बात की थी एडम स्मिथ ने, ये तो याद रह जाएगा। उसके बाद सिग्निफिकेंस की बात की थी लियोनल मेस्सी, नहीं रॉबिन्सन ने, ठीक है ना। Business economics uses economics analysis to formulate business policies, business policies की बात की थी जोल डीन ने, ठीक है ना, ये याद रहेगी आपको। आगे बात करते हैं, फिर लिखा है सपोर्टर ऑफ सोशलिज्म, सोशलिज्म को सपोर्ट करने वाला आदमी कौन था? कार्ल मार्क्स। इसलिए सोशलिस्ट मतलब कार्ल मार्क्स के बारे में बात की जा रही है। साथ में एंड फ्रेडरिक इंग्लिश, ये एंड है बेटा, एंड फ्रेडरिक इंग्लिश दूसरे लोग थे जो सोशलिज्म को सपोर्ट करते थे। सिमिलरली कैपिटलिज्म को कौन सपोर्ट करता था? कैपिटलिज्म को सपोर्ट करता था Adam Smith and JB Say, याद रह जाएगा भैया। स्मिथ भैया ने वेल्थ की बात की नहीं, हाँ, इसलिए कैपिटलिज्म को वो सपोर्ट करते थे। साथ में दूसरा नाम है जेबी से। फिर the communist manifesto was published in, communist manifesto को पब्लिश किया गया था इन द ईयर 1848। अब देख रहे हो, तुम्हारे लिए ये इंफॉर्मेशन एकदम रेडीमेड, एकदम कुक्ड फॉर्म में लेकर आए हैं भाई, बड़ी हेल्प हो जाएगी आपको। Veblen effect was named by, अब देखो टी वेबलन ने बोला था, पूरा नाम है थॉर्नस्टीन वेबलन, तो टी वेबलन या वेबलन भी नाम याद रह जाएगा तो आपको चल जाएगा, ये वेबलन इफेक्ट को देने वाले थे। अब law of demand was defined by Alfred Marshall. Alfred Marshall ने तो बहुत सारी चीजों को बारे में बताया है, धीरे-धीरे हम इस पूरे वीडियो में जान जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। लॉ ऑफ डिमांड किसने बताया? अल्फ्रेड मार्शल भैया ने। आगे बढ़ते हैं, गिफेन गुड्स का पैराडॉक्स किसने बताया? सर रॉबर्ट गिफिन ने। रॉबर्ट गिफिन ने बताया था गिफेन गुड्स का पैराडॉक्स। अब देखो तुम रिवीजन जब कर रहे होगे ना, चैप्टर वाइज रिवीजन, जो यहां पर कॉन्सेप्ट देख रहे हो, अगर तुम्हें कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है वापस से टेक्स्ट बुक्स खोलो, नोट्स खोलो जो मैंने लिखवाए हैं, वो जाकर एक बार रिवाइज कर लो। ऐसा ना हो कि भैया आपको नाम तो पता है लेकिन कॉन्सेप्ट ही गोल है भैया, ऐसा मत कर देना, ठीक है ना भाई। आगे Delphi method was given by Olof Helmer. Delphi method कहां इस्तेमाल होता था? डिमांड फोरकास्टिंग में इस्तेमाल होता है। कुछ चीजें ऐसी भी हैं जो आउट कर दी गई हैं या मतलब बहुत लेस इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैंने उसको भी कवर कर लिया, ऐसा ना हो कि कुछ छूट जाए बच्चों के लिए, तो इसलिए हर एक चीज इसमें कवर्ड है। फिर demand curve is downward sloping because of income and substitution effect. Income और सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से जो डिमांड कर्व होता है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, यह बताया था जे आर हिक्स ने, ठीक है ना, कि downward sloping demand curve substitution effect और इनकम इफेक्ट की वजह से हो रहा है, ये दिया था जे आर हिक्स ने। Utility is the property of object, utility के बारे में बताया जर्मी बेंथम ने, ठीक है ना बेटा जी। The concept of customer surplus was given, अच्छा कंज्यूमर सरप्लस, कस्टमर ये मतलब कंज्यूमर सरप्लस के बारे में बात की थी अल्फ्रेड मार्शल में। आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओ तुम्हें कंज्यूमर सरप्लस का पूरा कंडीशन पता है कि नहीं पता है।
सब कुछ ये आ रहा है ना। चलें भैया आगे बढ़ा जाए। फिर production is organized activity of resource into finished product. भाई देखो प्रोडक्शन के बारे में हमसे बात की थी James Bates and J R Parkinson ने, इसके ऊपर पिछले सालों में क्वेश्चन आया भी हुआ है बेटा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। Profit is a reward of uncertainties. Profit के बारे में बात की थी फ्रैंक नाइट ने। Profit is a reward of uncertainties बताया था फ्रैंक नाइट ने। इसमें बहुत एक्सप्लेनेशन करने वाला पार्ट नहीं है, इसलिए उसका आपका टाइम मैं सेव करते हुए चल रहा हूं। फिर आगे देखते हैं, the function of entrepreneur is to introduce innovation. जब जब इनोवेशन की बात आएगी बेटा स्कम्पीटर का नाम आएगा, याद रखना, इनोवेशन स्कम्पीटर, ठीक है ना। चलो भाई आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बाकी इकोनॉमिस्ट ने क्या कहा। Lower aggregate expenditure is the reason for massive decline in income and employment. भैया खर्चा कम होगा, इसकी वजह से इश्यूज आएंगे। Lower aggregate expenditure is the reason for massive decline in income employment, ये बोला था जे एम कीन्स भैया ने, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है। Trade cycle is purely monetary phenomena, ये बोला था हॉट्रे ने। ट्रेड साइकिल के बारे में बात की थी कि ये मॉनेटरी पैसों से रिलेटेड होती है चीजें, ये हॉट्रे ने बोला था। Trade cycles is the result of innovation. देखो इनोवेशन आया, इनोवेशन का मतलब स्कम्पीटर। फिर आगे देखते हैं, business activities are affected by wave of optimism and pessimism. भाई लोग कितना ऑप्टिमिस्टिक फील कर रहे हैं, इसे आज की डेट में हम लोग, लोग बोलते हैं ना कि भैया बहुत तेजी से रिसेशन आने जा रहा है इसलिए शेयर मार्केट डाउन हो रही है। लोग बोलते हैं बहुत तेजी से you know growth आने वाली तो रिसेशन, तो आ, लोग एकदम से शेयर मार्केट अप होने लगता है। तो बिजनेस एक्टिविटीज भी वैसे ही इफेक्ट होती हैं थ्रू ऑप्टिमिज्म एंड पेसिमिज्म, ये बोला था पिगोव, एसी पिगोव ने, ठीक है ना। आगे बढ़े, अब देखो अगली बात, कॉब वेब थ्योरी किसने दी थी? कॉब वेब थ्योरी देने वाले थे एन निकोलस, इनका पूरा नाम है काल्दोर, तो काल्दोर भी याद रहेगा तो चल जाएगा। इन्होंने कॉब वेब थ्योरी दी थी। बच्चे कंफ्यूज होते हैं, कॉब वेब को कॉब डगलस समझ लेते हैं, वो अलग चीज है, ये अलग चीज है बेटा, याद रखना। चलो भाई आगे देखते हैं, value in exchange mean command over commodity in general was given by. अब देखो वैल्यू ऑफ एक्सचेंज की बात भी की थी एसी पिगॉव ने, ठीक है ना बेटा। आगे बढ़ते हैं चलो भाई और देखते हैं, product, sales, inventory and market are the four goals other than profit. ये कहने वाले थे हमारे साइरिट एंड मार्च कि प्रॉफिट के अलावा भी कुछ और चीजें होती हैं, वो यहां पर बताई गई है। प्रोडक्शन फंक्शन के बारे में जब बात आएगी तो सैमुअल्सन का जिक्र आएगा। Production function as maximum output with given inputs and given state of technology. Samuelson ने बोला था कि इनपुट्स हमको कांस्टेंट लेने हैं और साथ में गिवन स्टेट ऑफ टेक्नोलॉजी भी कांस्टेंट लेनी है प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर, ये बोला था सैमुअल्सन ने। आते हैं कॉब डगलस, आगे देखो भैया, कॉब डगलस दो लोग थे। Cobb Douglas production function is given by Paul H Douglas and C W Cobb. दो इकोनॉमिस्ट ने कॉब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन के बारे में बताया था। कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओ कॉब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन तुम्हें पता है कि नहीं पता है, ठीक है, नहीं पता है तो रिवाइज करना शुरू करेंगे भाई।
अब मैं इसको कोशिश कर रहा हूं कि आपको सॉर्ट करके दे दूं एक जगह पर कि किस इकोनॉमिस्ट ने क्या-क्या बोला है, ठीक है ना, समझ में आ जाएगा, थोड़ा इजी हो जाएगा बच्चों के लिए। एडम स्मिथ ने क्या-क्या बोला था? इकोनॉमिक्स इज इंक्वायरी और कॉज ऑफ वेल्थ के बारे में बताया। Economics is a science which deals with wealth. Wealth के बारे में बात करने वाले एडम स्मिथ थे, अब तुमको कभी भी भूल, भूल नहीं सकोगे। अल्फ्रेड मार्शल ने क्या कहा था? Economics is a study of mankind. Mankind के बारे में बताने वाले अल्फ्रेड मार्शल भैया थे, जिन्होंने वेलफेयर ओरिएंटेड डेफिनेशन भी दी है इकोनॉमिक्स की। इन्होंने लॉ ऑफ डिमांड के बारे में बताया, law of diminishing marginal utility के बारे में बताया। अब कई बार अगर आप law of diminishing marginal utility check करेंगे कि किसने दिया है ऑन गूगल और एनी चैट जीपीटी प्लेटफॉर्म, तो वहां पर लिखकर आता है हरमन गोसैन ने दिया है। और सही बात भी यह है कि हरमन गोसैन ने ही ये <coughs> रियली सॉरी यार, ये वीडियो में थोड़ा फंबल हो गया, ठीक है। Law of diminishing marginal utility की बात हरमन गोसैन ने ही की है और ये मैक्सिमम प्लेटफॉर्म्स पर दिया है। अब मेरी बात समझना, अगर अल्फ्रेड मार्शल और हरमन गोसैन दोनों दे रखे हैं तो हरमन गोसैन पर टिक करके आना, लेकिन अगर हरमन गोसैन मिसिंग है और अल्फ्रेड मार्शल दे रखा है तो अल्फ्रेड मार्शल पर टिक करके आएंगे आप। कंफ्यूजन था इसलिए यहां पर क्लियर भी कर दिया है। Then time element, elasticity of demand, utility analysis, ये सब कुछ बताया है अल्फ्रेड मार्शल ने, ठीक है ना बेटा जी। आगे बढ़ते हैं, एसी पिगॉव ने और क्या क्या बोला है। एसी पिगॉव ने बोला है मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट के बारे में बताया, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन के बारे में बताया, modern business activities are based on the anticipation of business community and are affected by the wave of optimism and pessimism. अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले देखा था, ये भी एसी पिगॉव ने बोला हुआ है। लियोनल रॉबिन्सन ने बोला था scarcity oriented definitions. Paul A Samuelson ने ग्रोथ ओरिएंटेड डेफिनेशन दी है। ये बात याद रहेगी तो आपको इजीली आप मेकआउट कर पाओगे एग्जाम में कि किसने क्या बोला हुआ है, ठीक है ना। लियोनल रॉबिन्सन ने स्कैर्सिटी डेफिनेशन दी थी, पॉल ए सैमुअल्सन ने ग्रोथ ओरिएंटेड डेफिनेशन दी थी। जोल डीन ने क्या बोला था? Use of economic analysis to make business decisions involving the best use of an organisation scarce resources. Scarce resources को यूज करके आप क्या बढ़िया चीज कर सकते हो, ये जोल डीन ने बोला। प्रोफेसर बोल्डिंग ने क्या बोला? Study of particular firm, particular household, individual price, wages, income, individual industries, particular commodities के बारे में बात की है प्रोफेसर बोल्डिंग ने। और फिर आते हैं प्रोफेसर मैककॉनल ने क्या बोला? Macro economics examines the forest and not the trees, larger aggregates. Macro economics के बारे में बात करने वाले कॉर्नल भैया थे और उन्होंने बताया था कि भाई जंगल की बात करोगे तो वो भैया मैक्रो है, और अगर इंडिविजुअल ट्रीज के बारे में बात करेंगे तो वो माइक्रो है। और देखते हैं जोल डी ने क्या बोला, use of economics analysis to make business decisions involving the best use of organisation scarce resource. अभी एक बार और डील डिस्कस कर चुका हूं मैं। प्रोफेसर बोल्डिंग ने क्या बोला था, स्टडी ऑफ पर्टिकुलर हाउसहोल्ड, ये भी हम लोग अभी भी कर चुके हैं। प्रोफेसर मैककॉनल ने भी, अच्छा मुझे लगता है ये मेरी स्लाइड ही रिपीट हो गई है, खैर it's okay, यहां तक हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अगला देखते हैं। फिर कार्ल मार्क्स ने क्या बोला था, कॉन्सेप्ट ऑफ सोशलिस्ट दिया दिखाया था, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो बताया था 1848 में, फ्रेडरिक इंग्लिश ने क्या बोला था? Communist manifesto in the year 1848। मतलब ये चीज डिस्कस की है, लेकिन एक बार आपको एक, एक जगह पर लिखकर दे दी है सो दैट आपको हेल्प हो जाए। हिक्स और एलन ने सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट और इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस के बारे में बताया है, चैप्टर नंबर 2 के अंदर ये चीजें दे भी रखी हैं। फिर हमको जेम्स डसनबेरी ने बताया था डिमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट, या स्पेलिंग थोड़ी सी करेक्ट कर लेंगे अपन, डिमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट के बारे में बताया था जेम्स डसनबेरी ने। थॉर्स्टन वेबलन ने वेबलन इफेक्ट के बारे में बताया और कंस्पिक्वस कंजम्पशन के बारे में बताया, दो चीजों के बारे में वेबलन जी ने बताया है। अल्फ्रेड मार्शल ने गिफन गुड्स के बारे में बताया और ओलफ हेल्मर ने डेल्फी टेक्निक के बारे में बताया। डेल्फी टेक्निक क्या होती है अभी थोड़ी देर पहले बताया था, डिमांड फोरकास्टिंग के लिए यूज होती है। फिर James Bates and junior Parkinson, J R Parkinson junior से गलत बोल रहा हूं, जे आर पार्किंसन ने प्रोडक्शन फंक्शन के बारे में बताया था और मैंने ये चीज आपको लिखकर भी दी। रिकार्डो ने बताया था डेफिनेशंस ऑफ लैंड की वो इंडिस्ट्रक्टिबल होते हैं और परमानेंट होते हैं। आर एल मैरिस ने बताया था maximise the firm's balanced growth rate. Schumpeter ने बताया था कि इनोवेशन कैसे करनी है, स्कम्पीटर जहां जाएंगे इनोवेशन पे टिक करेंगे आप बेटा। एच ए सिम्पसन ने बताया था सेटिस्फाइंग बिहेवियर, सेटिस्फाइसिंग बिहेवियर, मैं सैक्रिफाइसिंग बिहेवियर होगा वैसे है, मैं एक बार चेक कर लूंगा इसको बिफोर अपलोडिंग, ठीक है ना। बॉमल ने बताया था sales revenue maximisation. A A Burley and G C Means ने बताया था manager enjoys discretionary power to set goals. And Williamson ने बताया था maximisation of managerial utility function. अब बेटा इसमें इतना ज्यादा एक्सप्लेनेशन का कोई पार्ट नहीं है, तो मैं वीडियो को जल्दी जल्दी से खत्म कर रहा हूं। मैं चाहता हूं कि आप ये वीडियो 1.5x पर देखकर आराम से इसको देख लें। एंड ये जो पूरी पीपीटी है या हमारे एप्लीकेशन में फ्री में अवेलेबल है, वहां से डाउनलोड करके एक बार देख लेंगे तो आपको सही से और जल्दी खत्म हो जाएगा ये टॉपिक, ठीक है ना बेटा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। साइरिट एंड मार्च ने बोला था goals profit maximisation, sorry profit goals, production goals, inventory goals, sales market and sales share goal के बारे में साइरिट एंड मार्च ने बोला। Paul H Douglas and C W Cobb, अभी हमने बताया था आपको कॉब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन के बारे में उन्होंने बताया था, applies not only to individual firm but to the whole of the manufacturing industry. Chamberlin ने क्या बोला था, distinction between selling cost and production cost का बीच का डिफरेंस शैम्बरलिन ने बताया है। फ्रैंक नाइट ने बताया था profit is a reward of bearing uncertainties, अभी अभी हम ये। कीन्स ने बोला था एग्रीगेटिव इफेक्टिव डिमांड के बारे में। स्कम्पीटर ने अगेन इनोवेशन थ्योरी के बारे में बताया। जे एम कीन्स ने बताया था fluctuations in effective demand. Nicholas Kaldor ने कॉबवेब थ्योरी के बारे में बताया था और हॉट्रे ने बताया था trade cycle is purely monetary phenomena. तो यहां तक की चीजें मैंने आपको बताई हैं। ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल होने जा रहा है for your September examinations of 2024। Wish you luck. मिलते हैं ऐसे ही एक फास्ट ट्रैक वीडियो के साथ जिसमें आपको नोट्स भी प्रोवाइड कर सकूं। जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एप्लीकेशन डाउनलोड करो और ये नोट्स डाउनलोड कर लो।